हलो गाईज, most welcome back to our YouTube channel ग्यानवित सचेंदों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जितने भी पॉल्टेक्निक फस्स सेमेस्टर के बच्चे हैं उनके एपलाइड फिजिक्स के पेपर के बारे में जिस तरीके से आपका पेपर आता है, वहाँ पर क्या आपको करन करना है, किस तरीके से क्यूशन आटेम्ट करना है, आज के इस वीडियो में पूरे नए पेपर के साथ एनलाइज करेंगे और आपको पता चल जाएगा कि आप सभी का जो भी पेपर आता है आपके पॉल्टेक्निक फस्स में एपलाइड फिजिक्स का एपलाइड केमेस्ट किस तरीके का होता है, किस तरीके की प्रिंटिंग होती है, और हमें सबसे पहले कौन सा क्यूशन आटेम्ट करना चाहिए, या लास्ट चे करना चाहिए, बीच से करना चाहिए, पहले से करना चाहिए, और हमें किस तरीके से कॉपी में लिखना है, उन सब के बारे में आज क इस वीडियो में discuss करेंगे, तो वीडियो बहुत important होने वाली है आप सभी के लिए, तो वीडियो को अंतक enjoy किजिए, और जो भी stress है आप सभी के दिमाग में, उसे निकाल फे किए, और वीडियो को पूरा वाज किजिए, कहीं नगाई, आप सभी बिल्कुल first time में अच्छा करन हैं, तो आपको description box में link given मिलेगा, या channel पर playlist मैंने बना दी है, जा करके देख सकते हो, आपको उन paper की भी analyze हो जाएगी, तो चलिए continue होते हैं अपने वीडियो के शाथ, देखिए, आपका जो paper आता है, कुछ इस तरीके से आता है हिंदी में, ठीके, हिंदी के उपर आप सभी को applied physics वगएरा कुछ नहीं लिखा मिलेगा, सिर्फ यहाँ corner पर आपको logo, code मिलेगा, ठीके, और यहाँ पर हिंदी अनुवाद लिखा रहेगा, और यहाँ पर कुछ instruction दी जाती है, जो आप सभी के board examination में दी जाती है, जैसे आपने 12th, 10th में दिया है, कि आप सभी के आसपास कुछ होना नहीं चाहिए, सभी प्रस्णों को उत्तर देने है, फोन वगरा का अनुपरियोग है, ठीके, मना है, ठीके, चलिए, आगे discuss करते हैं कि starting के questions किस तरीके से दी रहते हैं, तो starting के question में हमें 12 question मिलते हैं, जिसमें 10 करने होती है, यानि 2 question की छूट मिल जाती है, जैस साथी साथ तीसरा था सार्थक अंकों की संख्या लिखिये, ठीके, अब चौथा है, परतिबल के मात्रक को लिखिये, बहुत सरल था, साथ साथी हार्मोनिक दोलन की इस्तित्रिज उर्जा को दिया जाता है, तो अगर आप इसे नहीं आता, तो छोड़ देते, रेखी संबे जी का मान किस पर निर्भर करता है, ठीके, चलिए, एक वाट बराबर है कितने असुसक्ति के, उसको दिया गया है आप सभी को, साथी साथ पूछा गया है, जड़त आगूर तथा घोडन त्रिजा के बीच में क्या संबंध है, ठीके, उसके साथ साथ पूछा गया है, दो स क्यूशन यहां पर और गिवन है, ठीके, एक समतापी प्रक्रम में क्या होता है, और उसके साथ साथ ही यहां पर चंदरमा वाला कोई क्यूशन दिया है, मैं आगे इंगलिस वाले बरजन में देख लेता हूँ, ठीके, तो ऐसे टोटल आप सभी को 12 क्यूशन गिवन होंगे कि आपको क्यूशन स्टार्टिंग से करना चाहिए, क्यूशन सीरियल से करने का यह फाइदा होता है कि एक्जामनर के दिमाग में 125 का कंसेप्ट बना रहता है, ठीके, कहीं ने कहीं क्या होगा, कि आप 5 वाला करोगे, फिर 2 वाला करोगे, तो उसमें कभी-कभी 5 वाले में भी दो देकर चला जाता है उसको कोई गम नहीं है बट आपको नुकसान उससे मिल सकता है तो मैं आप सभी से यही इसला करूंगा कि आपको की स्क्रेटरी के की सिंट करने चाहिए अब जो किसंट नहीं आ रहे है उनका थोड़ा सा आप गाफ करके आगे बढ़ जाओगे सेकेंड लेकिन आप यही करना कि पहले किसंस को स्टार्टेंग से भी करना सुरू करना ठीक है जो क्यूशन नहीं आते हैं उन्हें गैब बनाकर छोड़ देना फिलाल चलता है दूसरे क्यूशन की तरह इसमें साथ क्यूशन दिये हैंगे दो फिर से आउप्शनल होंगे और पांच करने होंगे दस नंबर पूरे मिलेंगे ठीक है यहां पर बीमा लिख सकते हो चलिए आगे हैं दो सदिस वेक्टर ए तथा वेक्टर वी की वैलू दी है उनकी गड़ना करनी है ठीक है तो आप इसली गड़ना भी कर सकते हो साथ ही साथ घनाब के आयतन में मापी जाने वाली तुरूटी की गड़ना करनी थी यह भी क्यूशन काफी स सरल था आप सभी को सरल देखने को मिल गए एक ब्लाक इस्थिर अवस्ता में एक 36 मेच पर 10 न्यूटन है ब्लाक तथा मेच के बीच अस्थायतिक घरसर गुडांग इतना है तो ब्लाक की गति को शुरू करने के लिए 36 बल का मान क्या होगा ठीक है तो यह भी क्यूशन चार क्यूशन आप सभी को सरल देखने को मिल गया और पांचवा क्यूशन था एक रुद्धोस्म प्रक्रम के लिए ताप एवंग आयतन के बीच सूत्र लिखिए ठीक है प्रत्यासता को परिवासित की यह हुक कर नियम लिखना था उसमा गत्की के प्रथम नियम के कर्थन को ल जाते हैं ठीक है तो चलिए इस क्यूशन जो आप सभी ये क्यूशन पेपर देख रहे हो इसी क्यूशन पेपर को मैंने भी बूर्ड एक्जाम में देकर आये थे और इसी बूर्ड एक्जाम में मैंने 43 स्कोर किये थे तो बिल्कुल अच्छा स्कोर मिल गया था लिकल छोड़ दिया था नाविकेंदरी बल को परिभासित किया था मैंने सीधा जड़त आगूर तता गुड़न तिर्जा को परिभासित किया था और समांतर अच्छ पर्मे के कथन को लिग दिया था साथी साथ सरच्छी बल को परिभासित किया था सरच्छी बल तता जिमान्त घरसड़ के नियम को लिखना था ठीक है और दोनिक जीवन में उपयोग तो घरसड़ के दैनिक जीवन में क्या क्या उपयोगे आप सभी को आई थिंक पता होंगे ग्रहों के गति के केपलर नियम इसे भी आप इसली बता सकते हो और सबसे इंपोर्टन और सबसे सरल तो इसे आप सभी को बताया है कि अगर आप पढ़के जाते हो फिर भी आपको 50 के पूरे चांसे होते हैं क्यूंकि नियमेरिकल आपका और मैंने भी नियमेरिकल बिल्कुल छुगा भी नहीं था चलिए आगे प्रिष्ट तनाव को परिभासित कीजिए और केस किया उन्हीं जलके प्रिष्ट तनाव को गांच करने की विधी का बढ़न की और फिर मैंने दोनों क्यूस्टन वाले दोनों क्यूस्टन किये थे कौंसे किये थे ठोस के रिखी छेतरी तथा आयतन प्रसार गुडांग को परवासित किया था और बौरनवली प्रमे को किया था ठीक है तो आपको मिनमा माग 17 यहां पर लेने होते हैं और इसी तरीके से आपका क्यूस्टन गिवन होता है ठीक है यहां पर प्रिंटिंग होती है देखिए नो बजे का एक्जाम आट बच कर 10 मिनट 27 सेकंड की प्रिंटिंग 23 मार्च को एक्जामिनिशन था तो इस तरीके से आप सभ कि बेलोस्टी का मान होता है वो चंदर्मा की कंपेर में अर्थ पर क्या होता है ठीक है बराबर होता है कम होता है ज्यादा होता है इसको आप सभी को डिफाइन करना था चलिए तो आज कि इस वीडियो में इतना ही दिखाना था आप सभी को कि किस तरीके से आप सभी का एक् झाल झाल